आज 21 जनवरी 2022 के बाबा के अनमोल मतुर महावाख के सुनेंगे आज की मुरली में बाबा कहे यह दुनिया एक और तो लोग भारत की महिमा काते हैं दूसरी और भारत की हालत भी बताते हैं दोनों अती में दिखाई देती हैं भारत ही सोने की चिडिया थी जहां सब भंडारे भरपूर थे और वही जब गिरता है तो बेसमज़ भी बन जाता है बाबा कहे इसी भारत भूमी पर सो प्रतिशत समज़दार और सो प्रतिशत बेसमज़ भी बन जाते हैं आधा कल्प सो प्रतिशत समज़दार का राज्य चलता है और द्वापर के बाद जैसे गिरावट आती है तो धीरे धीरे सो प्रतिशत बेसमज़दार भी बन जाते हैं और कल्यूग अंत तक एक दम बेसमज़ बन जाते हैं और बाबा आकर के ऐसे सो प्रतिशत बेसमज़दार को एक ही जनम में समज़दार बना देते हैं वह भी सो प्रतिशत समज़दार देवता बना देते हैं ये है इश्वर की शक्ती का सबसे बड़ा प्रमान जो कोई भी इंसान नहीं कर सकता है आज मनुश्य अपने घर में माता पिता अपने बच्चों को समझदार नहीं बना पाते हैं कोई बात सिखा नहीं सकते शिक्षा नहीं दे सकते हैं और बाबा अपने बच्चों को एक ही जनम के अंदर एक जनम में भी कईयों का तो आधा जनम भी बीद गया उसके बाद बाबा मिला उस आधे जनम में उसको सो प्रतिशत बेसमझ से समझदार बना दे इससे बड़ा इश्वर की शक्ती का सबूत और क्या हो सकता है साथी साथ आज बाबा की बहुत दार्णा युक्त मुडली है तो सुनते हैं बाबा के मदुर महवाग्य ओम शंती मीठे बच्चे समझदार बन हर काम करो माया कोई भी पाप कर्म न करा दे है इसकी संभाल करो आज की मुडली से प्रश्ण है बाब का नाम बाला करने के लिए कौन सी धाना ये चाईए उत्तर है नाम बाला करने के लिए इमानदार वफादार बनो सच्चाई के साथ सेवा करो बैती गंगा बन सबको बाप का संदेश देते जाओ अपनी करमेंद्रिये पर पुरा कंट्रोल रख आशाओं को छोड काईदे सर चलन चलो सुस्त नहीं बनो ज्यान योग की पहले खुद में धानक हो तब बाप का नाम बाला कर सकेगे बाबा का नाम बाला करने के लिए कौंसे कौंसे गुन चाहिए इमानदार वफादार सच्चाई बैती गंगा बनना अपनी करमेंद्रिये के उपर संपून अधिकार अनासत व्रत्ती और कभी सुस्ती नहीं हो काईदिसर चलन हो ज्यान योग की पहले खुद में धारना हो ये सारे गुण है तो बाप का नाम बाला करना सहज है आज की मुरली से पहले कीट बजा है आज के इनसान को क्या हो गया वह पुराना प्यार कहां खो गया ओम शानकी यह है भारत की आज की हालत एक गीत में भारत की गिरी हुई हालत दिखाई है दूसरे गीत में फिर भारत की महिमा भी करते हैं दुनिया इन बातों को नहीं जानती है तुम बच्चों में भी कोई तो इन बातों को समझते है कि भारत ही 100% समझदार था और अब 100% बेसमझ है 100% समझदार दायजार वर्ष रहता है सत्युत्रेता में फिर पूरा बेसमझ बन पड़ता है बेसमझ बनने में फिर पूरा आधा कल्प लगता है पूरे समझदार को फिर एक जनम में समझदार बनाने वाला है बाव पूरे बे समझ को संपूर्ण समझदार बनाने के लिए दस एक चनम और ठाथ ये छोटा सा संगम देओ इस समय में इतने 33 करोड देवी देउताउं को समझदार बना देना यही तो भगवान की शक्ती का प्रमार है कोई एक दो को समझदार बनाये ये नहीं लेकिन 9 लाग से लेकर 33 करोड आत्माव को percentage wise समझदार बना दे ये कोई इनसान का काम तो नहीं बिसकता है कोई बेसमझी का काम करते हैं तो दिल अंदर खाता है किये हुए पाप याद पड़ते हैं अब तो समझ कर काम करना चाहिए बेसमझी से कोई भी काम नहों बड़ी संभाल रखने हैं माया वार ऐसा करती है जो पता भी नहीं पड़ता है काम का भी सेमी नशा आता है बच्चे लिखते हैं बाबा तुफान आते हैं काम का तुफान कम नहीं है बहुत प्रकार का नशा माथा गरम कर देता है प्यार भी देह का ऐसा होता है जिसमें बुद्धी जाती है योग पुरा न रहने से अवस्था कच्ची होने से फिर उनका नुकसान बहुत होता है बाबा कहे एक तो योग पुरा नहीं और दूसरी अवस्था कच्ची है तो नुकसान बहुत होता है बाबा के पास रिपोर्ट तो बहुत आती है बड़े कड़े तुफान है लोग भी बहुत सताता है जो बेकाइदे चलन चलते हैं जैसे वो सन्यासी लोग होते हैं तुम भी सन्यासी हो वह हठी होगी, तुम हो राजी होगी उनमें भी नंबरवार होते हैं कोई तो अपनी कुटिया में रहते है भोजन वहां ही उनको पहुँचाता है बाबा कहे कई तो ऐसे भी है जो अपनी कुटिया में रहते है भोजन वहां ही उनको पहुँचाता है कोई पहुँचाता है तो भोजन वहां ही उनको पहुँचता है वह मंगा भी लेते हैं विकारों का सन्यास करते हैं तो पवित्रता मनुष्य को खीचती है उनमें भी नंबरवार होते हैं इसमें भी ज्यान योग बल की ताकत चाहिए जो जंगल में बैठे भी अगर उनको वहां बोजन पहुंचता हो तो बाबा कहे उनकी पवित्रता की शक्ती है जो मनुष्य को खीचती है उनके ज्यान योग बल की ताकत चाहिए जितना योग में रहेंगे ऐसे ही बाबा बच्चों को साउधान करते हैं जितना योग में रहेंगे तो इन सब बातों की परवा नहीं रहेगी योग है तंदुरस्ति की निशानी बल पुराने विकर्मों की भोगना तो भोगनी पड़ती है फिर भी योग पर आधार रहता है ऐसे नहीं फलानी चीज चाहिए सन्यासी लोग मांगते नहीं है योग का बल रहता है योपर योग में जो ऐसे रिशी मुनी सन्यासी होते थे उनकी भी योग का एक बल होता था या साइलेंस की भी शक्ती होती थी तत्वय योगी में ताकत है नागे फकीर जो होते हैं वह तो दवाईयों से काम लेते हैं वह हुआ आर्टिफिशर तुम्हारा सारा मदार योग पर है तुम्हारा योग बाप से है वो तो तत्वयोगी है ब्रह्मयोगी है फिर भी उनमें ताकत है तो बाबा कहे तुम्हारा योग तो बाप से है तो इससे पद भी भारी मिलता है तुम्हारे देवी देउता धर्म में बहुत सुख है, उसके लिए तुमको श्रीमत मिलती है, उनको कोई इश्वर्य मत नहीं मिलती, तुमको इश्वर आकर मत देते हैं, कितना भारी वर्सा मिलता है, 21 जन्मों के लिए प्राप्ती है, परम पिता परमात्मा आकर पढ़ाते हैं, परंतु बच्चे बाप को भी योग पुरा लगाते रहे, तो यह लोग मोह आदी विकार सताएं नहीं, वहतों को सताते हैं, यह चाहिए, यह चाहिए, पक्के सन्यासियों में यह नहीं होता है, एक खिड़की से जो मिला वलिया, जिनका करमेंद्रिय पर पूरा कंट्रोल रहता है, वह फिर दूसरी कभी नहीं लेंगे, कोई तो ले लेते हैं, यहां भी ऐसे हैं, वास्तों में ईश्वर के बंडारे से जो कुछ काईदे सिर मिले, उस पर चलना ठीक है, मनुष्य को आश बहुत उठती है, आश पुरी नव होने से सुस्त बन जाते हैं, यहां सब को इमानदार वफादार ब मिटा देनी है, तुम बच्चों को बहुत स्रेष्टाचारी बन जाते हैं, बाप तो हर रिती से पुर्शार्थ कराते हैं, कि बच्चे नाम बाला करें, एक तो योग में रहना है, और ज्यान धारण कर औरों को कराना है, गंगाओं को बहना है, समझाना है, सच्चा योग इसको कहा जाता है, भगवान है सबका बाप, कृष्ण तो गौड फादर है नहीं, अब बाप कहते हैं मुझे याद करो, तो मैं शान्ती और सुख का वर्सा दूँगा, कितनी सहज बात है, किसको तीर नहीं लगता, क्योंकि कुछ नकुछ खामिया है, सर्विस तो अथा है मनुष्य को शम्शान में फुर्सत रहती है, बच्चे समझदार हो, सर्विस का शौंख हो, कोई विकार नहों हो, तो जाकर समझा सकते हैं तुम्हें समझाना है, क्या समझाना है, कि एक बाप को याद कर, जिससे ही फल अर्थात वर्सा मिल सकता है, सन्यासी, हठियोगी, गुरु आदी क्या देते हैं, जो भी सिक्षादी देंगे, अल्पकाल सुख की बाकी तो सब दुखी देते हैं, और यह बाप तो सदा सुख का रास्ता बताते हैं, अब बाप कहते हैं, मुझे याद करो विनाश सामने खड़ा है मुझे याद करेंगे तो स्वर्ग का मालिक बनेंगे पवित्र तो रहना है निमंत्रम तो देना होता है दिन प्रते दिन पॉइंट सहज कर दी जाती है ताबा दिन प्रते दिन ज्यान को कितना सरल सहज कर देता है बड़े बड़े शहरों में, समशान में बहुत आते हैं, समशान में सर्विस बहुत हो सकती है, बच्चे कहते हैं हमको फुर्सत नहीं, अच्छा छुटी लेकर जाओ, सर्विस में बहुत फाइदा है, विनाश तो हो नहीं है, अर्थक्वेक आदी होंगे, सभी डैम्स आदी खट पड़ेंगे, आफते तो बहुत आने वाली है, जिनको ग्यान होगा वह तो डांस करते रहेंगे, जो सर्विसिबल बच्चे हैं, वही पिछाडी में अनुमान मिसल स्थेरियम रह सकेंगे, इतनी भी परिस्तिती आए, लेकिन उनकी अवस्था अचल अडोल रहेगी, कोई तो ऐसे भी है, जो बम की आवाज से ही मर जाएंगे, हनुमान का मिसाल है, हनुमान एक दिखाते हैं, तो हनुमान एक का मिसाल है, परंतु 108 ऐसे ताकतवान होंगे, बाबा कहें, कोई एक हनुमान की बात नहीं है, हनुमान एक का मिसाल है, परंतु 108 तो ऐसे ताकतवान ह होंगे न, बाबा की कम से कम 108 बच्चे तो ऐसे होंगे, वह ताकत आएगी सर्विस से, बाब कहते बच्चे सर्विस कर, उंच पद पाओ, बाद में पश्टाना न पड़े, इसलिए पहले से ही बताते हैं कि उंच पद ले लो, इसको भी समझाना बहुत सहज है, मंदीरों में भी तुम जाकर समझा सकते हो, इन्हों को ये राज्य किस ने दिया, जट कहेंगे भगवान ने दिया, मनुष्य से पूछो तुमको ये धन किस ने दिया, तो फट से कहेंगे भगवान ने, लक्ष्मी नारायं को भगवान ने ये धन कैसे दिया या भी समझाना है बाब को जानने से तुम भी वह पद पा सकते हो चलो तो समझाए बाबा कहे उनको कहो चलो तो समझाए या तो फलानी एड्रेस पर आकर समझो यहां कोई पैसे आदी नहीं रखना है तुम बच्चों की बुद्धी में सब राज है लक्ष्मी नारायन सीता राम उन्हों को ये राज्य किस ने दिया जरूर भगवान से मिला सूर्य वन्शी, चंद्रवन्शी राजधाने स्थापन हो रही है तुमने साक्षातकार भी किया है कैसे लक्ष्मी नारायन फिर राम सीता को राच्य देते हैं लक्ष्मी नारायन फिर भगवान से पाते हैं समझा तो सकते हैं ना बाते बड़ी सहज और मीठी है बोलो उंचे ते उंचा तो एक बाप है उस परमपिता परमात्मा को जानते हो बाबा कहते हैं मा में कम्याद करो कृष्ण को बाबा तो नहीं कहेंगे कृष्ण ने आगे जन्म में इस राजयोग से यह पद पाया है ऐसी ऐसी पॉइंट्स नोट करनी है जो फिर भूल ना जाए मनुष्य को कोई बात याद करनी होती है तो क्या करते हैं बाबा कहें तो गांठ बांध लेते हैं तुम भी सिर्फ दो बातों की गांठ बांध लो किसको सिर्फ ये दो बाते सुनाते रहो कि बाप कहते हैं मन मनाभव मत्याचीवा प्रदर्शनी से भी बहुत सर्विस कर सकते हो कि बाप ने हमको कहा है, सब को पैगाम दो, सर्व धर्म परित्यज मामेकम याद करू, तुम अकेली आत्मा थे, अब मुझे बाप को याद करू, तो विकर्म विनाश होंगे, और तुम मेरे पास आजाएंगे, यह अंतिम जन्म पवित्र बनना है, अमर लोग चलना है, तुम मेरे को याद करो, बस यही समझाने का धन्दा करो, बाबा कहे यही समझाने का धन्दा करो, आधा कल भक्ति का धक्का खाया है, इस जन्म में संदेश सब को देना है, डिनोरा भी पीट सकते हैं, बाबा क्या कहते हैं, बाबा का मेसेज देना है, बा ज्यादा कुछ समझना हो तो आकर समझो, तुम बहुत सर्विस कर सकते हो, खर्चा सब कुछ मिल सकता है, रोटी तो अपने हाथ से भी बना सकते हो, सर्विस कर सकते हो, सर्विस का बहुत स्कोप है, परन्तु तकदीर में नहीं है तो क्या कर सकते हैं? आसामी भी देखी जाती है बाबा कहते हैं अच्छा हम तुमको किट बैग बना कर देते हैं थोड़ा ही राज किसको समझाना बाबा आये हैं किट बैग में बाबा क्या देते हैं फोड़ा ही राज समझा बाबा आये हैं बक्ती का फल दे ले क्याते बच्चे अब अशरीरी बन वापस चलना है इसलिए मेरे को याद करो तो तुम्हारी करमातीत अवस्था हो जाएगी बाबा गैरेंटी करते है तुम स्वर्ग के मालिक वनेंगे बहुतों को पैगाम मिल जाए अपने अपने गाउं में भी सर्विस कर सकतेगो अत्वा बाहर जाकर करो खर्चा तो मिली जाएगा कोई सर्विस करके दिखावे बल धन्दे पर रहो तो भी सर्विस बहुत हो सकती है आठ गन्टा धन्दा करो आठ गन्टा आराम करो तो भी टाइम बहुत है एक घंटा कोई सच्चाई से सेवा करें बाबा धाना भी साथ में सिखाते कि सेवा के साथ साथ धाना ये कोंजी होने चाहिए तो एक घंटा कोई सच्चाई से सेवा करें तो भी बहुत अच्छा पद पा सकते हैं चारों तरफ चक्कर लगाते रहें, परन्तु इसमें निर्भईता भी चाहिए, पहले उनको बताना है कि मैं कोई बेगर नहीं हूँ, मैं तो आपको इश्वर का रास्ता बताने आया हूँ, हमको हुकम मिला है, एक मिनिट का महा मंत्र दे कर जाओंगा, यह है संजीवनी बु हम बाबा का पैगाम देने आये हैं, बाब कहते हैं मा मेकम याद करो, सर्विस तो बहुत है, परन्तु खुद ही कोई देह अभीमानी होगा, तो किसको तीर लगेगा नहीं, इसलिए बाबा ये भी दाना सिखाते कि देही अभीमानी स्थिती जरूर चाहिए, सर्विस तो बहुत है, परन्तु खुद ही अगर कोई देह अभीमानी होगा, तो किसको तीर लगेगा नहीं, बाब के साथ सच्चा रहना चाहिए, ऐसे नहीं मित्र संबंधियों को याद करते रहे, यह चाहिए, वह चाहिए, तुमको मांगना कुछ भी नहीं है, तुम कोई से कुछ ले नहीं सकते हो, किसके हाथ का खा नहीं सकते हो, हम अपने हाथ से बना कर खाते हैं, अपने हाथ का बना कर खाने से ताकत बहुत आएंगी, परन्तु इतनी मेहनत कोई करते नहीं है माया बड़ी बलवान है दे अभीमान की बिमारी बड़ी मुश्किल जाती है बड़ी मेहनत है योग में रह नहीं सकते हैं तो बनाना भी ही छोड़ देते हैं दाबा कही योग में रह नहीं सकते हैं तो बनाना ही छोड़ देते हैं, अच्छा योग में रहकर खा सकते हो, देही अभीमानी अवस्था जमाने के लिए बड़ी महनत चाहिए, बड़े बड़े सत्संगों में एक ही बात जाकर समझाओ, कौनसी भगवान वाच, मा में कम याद करो, तो फिर स्वर्ग में आ जाएं भारत स्वर्ग थाना, बड़ी महनत है, विश्व का मालिक बनना, उंच पद है, प्रजा में आना कोई बड़ी बात नहीं है अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चो प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते, हम सब रुहानी बच्चो की रुहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नम नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया आज की मुर्ली से धार्णा के लिए मुख्यसार है पहली पंड कोई भी काम बे समझी से नौको इसके लिए ज्ञान योग का बल जमा करना है समय निकाल सच्चाई से निर्भई हो सर्विस जरू करनी है सर्विस से ही ताकत आएगी दूसरी पॉइंट दे अभीमान की बीमारी से बचने के लिए भोजन बहुत योग्यूप्त हो कर ठाना है हो सके तो अपने हाथ से बनाकर शुद्ध भोजन स्विकार करना है आज का बाबा का मदूर वर्दान हम बच्चों के प्रती है सर्व आत्माओं के अशुब भाव और भावना का परीवर्तन करने वाले है विश्व परीवर्तक भवा सर्व आत्माओं के अशुब भाव और भावना का परिवर्तन करने वाले विश्व परिवर्तक भवा जैसे गुलाब का पुश्प बदबू की खाज से खुश्बुधारन कर खुश्बुदार गुलाब बन जाता है ऐसे आप विश्व परिवर्तक स्रेश्टात्माएं अशुब व्यर्थ साधारन भावना और भाव को स्रेश्टता में अशुब भाव और भावना को शुब भाव और भावना में परिवर्तन करो तब ब्रह्मा बाप समान अव्यत फरिष्टा बनने के लक्षण सहज और स्वतह आएंगे इसी से माला का दाना दाने के समीप आएगा आज का स्लोगन है अनुभवी स्वरूप बनो तो चहरे से खुश नसीबी की जलक दिखाई दे आज लवलीन स्थिती का अनुभव करने के लिए बाप दादा का बच्चों से इतना प्यार है जो समझते हैं हर एक बच्चा मेरे से भी आगे हो दुनिया में भी जिससे ज्यादा प्यार होता है उसे अपने से भी आगे बढ़ाते हैं यही प्यार की निशानी है तो बाप दादा भी कहते हैं मेरे बच्चों में अब कोई भी कमी नहीं रहे सब संपूर्ण संपन और समान बन जाए अच्चा ओं श्याँ श्याँ